तो आज हम हिंदी व्याकरण में आपका पाठ ग्यारह पढ़ेंगे, है ना? तो आप सभी को पता है कि हमारे जो हिंदी भाषा है है ना, उसमें शब्दों का विशेष महत्व होता है। भाषा को शब्द ज्ञान की सहायता से भी हम क्या कर सकते हैं, प्रभावशाली बनाते हैं हम लोग, है ना? भाषा में अनेक प्रकार के, आपको पता है कि शब्द प्रचलित होते हैं हमारी हिंदी भाषा में। हमें उन शब्दों का ज्ञान होना भी आवश्यक होता है। अब हम इसी पर आधारित आपके जो है शब्द भंडार है, उनको हम पढ़ेंगे, है ना। यदि मैं आपको ऐसे बोलूँ कि कक्षा में अध्यापिका ने बच्चों से पूछा कि पुराने समय में शिक्षक को क्या कहते थे, है ना, तो बच्चे क्या उत्तर देंगे बताओ? बच्चे उत्तर देंगे ना, कोई कहेगा गुरु कहते थे, कोई कहता था आचार्य कहेंगे, है ना। इसी संवाद को यदि मैं दोबारा लूँ कि यदि आप आपके घर में आपके पापा ने कहा कि मुझे चाँद अच्छा लगता है, है ना, फिर आपकी मम्मी ने कहा कि नहीं मुझे तो शशि अच्छा लगता है, और उसके बेटे ने कहा कि मुझे हिमांशु अच्छा लगता है। आया कुछ समझ में मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रही हूँ? बताओ, आया कुछ समझ में? हाँ, तो आज हम पढ़ेंगे किसके बारे में पढ़ेंगे हम लोग? आपके पर्यायवाची शब्दों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अब आपका पर्यायवाची है ना, तो हम उन्हें क्या कहते हैं, उन शब्दों को पर्यायवाची कहते हैं। तो पर्यायवाची शब्द क्या होते हैं? एक समान जो अर्थ बताने वाले शब्द होते हैं, समानार्थी शब्द क्या कहलाए जाते हैं, पर्यायवाची कहलाते हैं। तो मैंने पर्यायवाची की जो परिभाषा लिखी है यहाँ पर, जो शब्द अर्थ की दृष्टि से समान होते हैं वे पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं, ठीक है। और आपका लेकिन क्या है, सभी जो पर्यायवाची शब्द शब्दों के अर्थ पूरी तरह से समान नहीं होते, है ना, कुछ मिलते जुलते होते हैं, है ना। आ, हर स्थिति में किसी शब्द के स्थान पर उससे पर्यायवाची शब्द का प्रयोग नहीं किया जा सकता, मतलब किसी न किसी स्थिति में मतलब उस पर्यायवाची शब्द को आप प्रयोग में नहीं ला सकते, है ना। जैसे कि मैंने बोला पानी और जल, ठीक है, ये भी दोनों उसका पानी का पर्यायवाची शब्द है, दोनों एक दूसरे के पर्यायवाची शब्द है, ले, लेकिन एक दूसरे के स्थान पर हम इन्हें प्रयोग नहीं कर सकते हैं। जैसे मैंने बोला गंगा जल, है ना, तो गंगा जल के स्थान पर यदि मैं आपने बोला कि गंगा जल, जल माने पानी होता है, तो गंगा पानी हो सकता है नहीं ना, तो ये कहना गलत होगा, है ना। तो आप जब पर्यायवाची शब्दों का कभी जहाँ पर जिन शब्दों के साथ प्रयोग करोगे तो आप विशेष सावधानी बरतते हुए इन शब्दों का प्रयोग करोगे। आगे समझ में? तो आपका मैंने एक बार फिर से बताती हूँ पर्यायवाची शब्द की परिभाषा। जो शब्द अर्थ की दृष्टि से समान होते हैं वे पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर आपका पृथ्वी लिया है, तो पृथ्वी को बताओ क्या क्या कहते हैं, है ना, क्या क्या कहते हैं आपको पता है? पृथ्वी को क्या कहते हैं? भू, है ना, भू धरा, और क्या कहते हैं? वसुंधरा, है ना, क्या कहते हैं बताओ? वसुंधरा, ठीक है। आगे समझ में पृथ्वी को क्या कहते हैं? भू धरा वसुंधरा। आगे आपको समझ में? फिर जैसे बादल है, बादल को हम क्या क्या बुला सकते हैं? हाँ, आपने कहते हैं ना मेघ होता है, मेघ भी। फिर आपका होता है घन, है ना, घन के बाद क्या बोलते हैं हम लोग बताओ? जलद, पढ़े ना आपने ये शब्द, है ना? तो बादल को क्या कहते हैं? मेघ, घन, जलद। फिर आपका चंद्रमा, है ना? निशाकर, निशाकर, है ना? अभी मैंने आपको बताया था, जैसे कि उन्होंने क्या कहा था, शशि भी कहा था, है ना? कहा था ना आपको, शशि, है ना? फिर आपका क्या बोला था मैंने, है ना? बताओ, राकेश भी बोल सकते हैं इस तरह से आप। फिर आपका रात, रात को क्या क्या बोलते हैं बताओ? रात को बोलते हैं रात्रि, बोलते हैं ना रात्रि। फिर आपका आता है निशा और रजनी, क्या बोलते हैं? रजनी, ठीक है। ये सब क्या है, एक दूसरे के पर्यायवाची शब्द हैं, जो क्या अर्थ की दृष्टि से क्या होते हैं, समान होते हैं, ठीक है। आपको जैसे सखी, सखी को किसे कहते हैं हम? सहेली को, है ना? किसे कहते हैं? सहेली को कहते हैं। सहेली को और क्या कहते हैं? संगिनी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? संगिनी, ठीक है। संगिनी के अलावा और क्या कहते हैं? सहचरी भी कहते हैं। ये आपका सहचरी आगे समझ में। फिर आपका घर, है ना? घर मैंने जहाँ पे आप लोग रहते हैं, घर, गृह। और क्या कहते हैं? आवास, है ना? आवास के साथ साथ और क्या कहते हैं? निकेतन, ठीक है। फिर आपका अमृत, है ना? अमृत को हम क्या क्या कहते हैं बताओ, है ना? आ, हम लोग अमृत को क्या क्या कहते हैं बताओ? सुधा, क्या कहते हैं? सुधा, है ना? सुधा के साथ पीयूष, आपका पीयूष और सोम, सोम, है ना? फिर आपका माता को, है ना, आप बुलाते हैं माँ को, क्या बोलते हैं? माँ, माँ बोलते हो ना? जननी, माँ जननी अम्बा बुलाते हैं इन नामों से, है ना? आपका अब इसमें है क्या आपका? गंगा, ठीक है। गंगा को क्या क्या बुलाते हैं हम लोग बताओ, क्या क्या बुलाते हैं गंगा को, है ना? तो आपका मंदाकिनी, क्या बोलते हैं? मंदाकिनी। और क्या बोलते हैं मंदाकिनी के अलावा? सुर सरिता, सुर सरिता, है ना? और क्या बोलते हैं गंगा को? भागीरथी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? भागीरथी, ठीक है। तो ये है आपके क्या थे, ये पर्यायवाची आपके शब्द हैं।
है ना। फिर आपका इसमें पुष्प माने फूल भी होता है आपका, फूल कहते हैं ना आप लोग, है ना। सुमन भी बोलते हैं, सुमन माने भी आपका फूल होता है। फिर आपका कुसुम, है ना, कुसुम भी आपका मीनिंग माने फूल होता है। तो किन्हें कहते हैं इन शब्दों को, क्या कहते हैं? जो कि जो शब्द अर्थ की दृष्टि से समान होते हैं वे क्या कहलाते हैं? पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। आगे समझ में, है ना। अब आप यहाँ पे देखो, मैंने यहाँ पर एक गद्यांश लिखा है, है ना। तो दशरथ सड़क बनाने के लिए दिन रात परिश्रम कर रहा था। उसे दिन में कई बार पहाड़ पर ऊपर नीचे आना जाना पड़ता था। उसे जय पराजय की कोई चिंता नहीं थी। उनके कोमल हाथ पत्थर तोड़ते तोड़ तोड़ते तोड़ते कठोर हो गए थे। सुबह उठते ही आलस्य का त्याग करके स्फूर्ति से काम में जुट जाता था। कुछ लोग उसकी निंदा करते थे तो कुछ प्रशंसा करते थे। मैंने ये पढ़ा, लेकिन आपको मैं जिन शब्दों को रेखांकित करी उन्हें ध्यान से देखो। दिन रात, है ना, ऊपर नीचे, आना जाना, जय पराजय, कोमल, कठोर, आलस्य, स्फूर्ति, है ना, निंदा, प्रशंसा। आया कुछ समझ में? ये शब्द देख के पता चल रहा है आपको? दिन रात, ऊपर नीचे, जय पराजय, आना जाना, कोमल कठोर, आलस्य, स्फूर्ति, निंदा, प्रशंसा, इन शब्दों को पहचान के आया कुछ समझ में? क्या है ये शब्द? एक दूसरे के क्या दिखा रहे हैं, है ना, ठीक उल्टे अर्थ का बोध करा रहे हैं, है ना। दिन का रात ऊपर नीचे करा रहे हैं ना। तो इन शब्दों को क्या कहते हैं हम? इन शब्दों को कहते हैं जो शब्द किसी शब्द के ठीक उल्टे अर्थ का बोध कराते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? विलोम शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? आगे ना समझ में आपको? विलोम शब्द कहते हैं। किन्हें कहते हैं विलोम शब्द? जो शब्द किसी शब्द के ठीक उल्टे अर्थ का बोध कराते हैं उन्हें हम विलोम शब्द कहते हैं। आगे ना आपको समझ में क्या कहते हैं उन्हें? विलोम शब्द कहते हैं। अब हम कुछ विलोम शब्द को लिखेंगे, है ना। अब आपका विलोम शब्द लिखते हैं। अमृत का क्या होता है? विष। आपको उल्टे शब्द लिखने हैं ना। मैंने क्या बोला था आपको? जो शब्द किसी शब्द के ठीक उल्टे अर्थ का बोध कराते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? विलोम शब्द कहते हैं। आपका स्वतंत्र का क्या होगा? परतंत्र। क्या होगा? परतंत्र, ठीक है। प्राचीन का क्या होगा? प्राचीन माने पुराना, नवीन नया, है ना। राजा, राजा का उल्टा क्या होगा? रंक। क्या होता है? रंक। आपका पाप का क्या होगा? पुण्य, है ना। आस्तिक का क्या होता है? नास्तिक, है ना। फिर आपका कृतज्ञ का क्या होता है? कृतज्ञ। क्या होता है? है ना। कृतज्ञ का क्या होता है? आपका कृतज्ञ होता है, ठीक है। आपका सज्जन का क्या होता है बताओ? सज्जन का क्या होता है? दुर्जन। क्या होता है? सज्जन का क्या होता है? दुर्जन, ठीक है।
दुर्जन। आपका सजीव का क्या होता है? निर्जीव, मतलब सजीव माने जीवित होता है, निर्जीव माने आपका मरा हुआ होता है, मतलब है ना, जिसमें कोई जीवन ना हो, कोई वो ना हो, तो उसको क्या बोलते हैं? निर्जीव, ठीक है। स्वस्थ माने उसका क्या आएगा? जो स्वस्थ होता है उसको एक तो ठीक होता है, दूसरा उसका उल्टा क्या होगा? रोगी, मतलब बीमार, है ना। तो इस तरह से आप अपने इनको विलोम शब्दों का आप करेंगे, ठीक है, है ना। यदि अब मैं आपको दूसरे वो बोलूँ वाक्य, एक वाक्य बोलती हूँ तो आपको उसको समझना कि क्या बोलना चाह रही हूँ मैं, है ना। बहुत तेज अनिल के कारण अनल बुझ गया, है ना, या बुझ गई, जो भी आप बोलना चाहें। तो बताओ क्या हुआ? बहुत तेज अनिल के कारण अनल बुझ गया। बताओ क्या हुआ, इसका मतलब आया कुछ समझ में, है ना? आया? मैं बताती हूँ आपको, है ना। अनिल मने क्या होता है आपका? हवा, है ना। और अनल मने आग। तो मैंने क्या बोला? बहुत तेज हवा के कारण आग बुझ गई। आया आपको कुछ समझ में? मैं किसकी बात कर रही हूँ, किन चीज़ों की बात कर रही हूँ? ये क्या है आपके, यह जो मैंने बोला आपको सम आ, आ, क्या है ये सम, तो ये आपके क्या है? समश्रुति भिन्नार्थक शब्द हैं ये आपके, ठीक है। समश्रुति भिन्नार्थक शब्द किन्हें कहते हैं? वे शब्द जो सुनने में एक से लगते हैं किंतु उनके अर्थ भिन्न भिन्न होते हैं। आगे समझ में किन्हें कहते हैं? वे शब्द जो सुनने में तो एक जैसे लगते हैं किंतु उनके अर्थ अलग अलग होते हैं, इन्हें क्या बोलते हैं? समश्रुति भिन्नार्थक शब्द कहते हैं। आगे समझ में। अब हम कुछ समश्रुति भिन्नार्थक शब्दों को लिखेंगे, है ना। तो अब आपका समश्रुति भिन्नार्थक शब्द, ठीक है। अब इसको हम क्या बोला था मैंने, जो शब्द क्या सुनने में एक से लगते हैं किंतु उनके अर्थ अलग अलग होते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं हम? समश्रुति भिन्नार्थक शब्द कहते हैं। अब आपको देखो मैंने दो शब्द दिए हैं, अन्न अन्य, ठीक है। अन्न मैंने आपको पता है क्या होता है? अनाज, है ना। और अन्य मैंने मैंने कहा था कि अन्य मीन्स दूसरा, क्या होता है? दूसरा, ठीक है। तो आपका ये आपका बाग और बाघ, ठीक है। बच्चे बहुत बार कंफ्यूज होते हैं यदि हमें ग और घ में, है ना, बाग बाघ, घ और ग है ये, है ना। तो आपका बाग मैंने आपको सबको पता है क्या होता है, बताओ। बगीचा क्या होता है? बगीचा, ठीक है। और बाघ मने, है ना, बाघ पता है ना आपको, एक पशु होता है, है ना। अब आपका समान और सामान, ठीक है, समान और सामान, है ना, एक केवल आ की मात्रा की वो है, वरना बोलने में एक जैसे लग रहे हैं, है ना। तो आपका समान माने इक्वल मीन्स बराबर, है ना। और सामान आपको सभी को पता है, है ना, वस्तु या पदार्थ जो भी आप बोलना चाहे। फिर आपका केवल इसमें एक में चंद्र बिंदी है और इसमें अंकी बिंदी है, है ना। हंस और हंस, ठीक है। तो आपका हंस में आपका मने हंसना और हंस मने आपको पता है एक पक्षी होता है, है ना।
अब आपका और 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 में का अंतर है है ना? तो आपका केवल मात्रा का अंतर है है ना? एक में ओ की मात्रा है, एक में औ की मात्रा है आपकी तो और तरफ़। और और मने तथा। फिर आपका, है ना, आपका दिन और दीन, है ना? तो आपका दिन मने दिवस जो होता है है ना? और दीन मने गरीब। ठीक है, आगे समझ में? फिर आपका इसमें है कपाट और कपट, केवल इसमें आ की मात्रा है, इसमें आ की मात्रा नहीं है है ना? ये कपाट है, ये कपट है है ना? आपका कपाट माने क्या होता है पता है आपको? किवाड़, दरवाज़ा जो होता है ना उसको बोलते हैं, है ना? किवाड़। और कपट माने कपट करना, धोखा देना, छल करना, है ना? तो आपका धोखा, ठीक है। पता और पत्ता, ठीक है। पता क्या है आपका? पता होता है जैसे घर का पता बोलते हैं ना, घर का पता, है ना? और आपका पत्ता आपको पता है, किसी पेड़ का पत्ता, है ना, का पत्ता, ठीक है। आगे समझ में। फिर आपका रक्त और रिक्त, है ना? रक्त मने आपका खून, रिक्त मने खाली, ठीक है। भाग और भाग्य, ठीक है। भाग आपका हिस्सा, ठीक है। और आप कहते हैं ना भाग्य, भाग्य मने किस्मत बोलते हैं ना, उसकी भाग्य ऐसा था, उसकी मतलब किस्मत, क्या बोलते हैं उसको? किस्मत, ठीक है। फिर आपका मूल और मूल्य, ठीक है। मूल मने जड़, मूल मने क्या होता है आपका? जड़ होता है। और आपका मूल्य मने, मूल्य क्या होता है आपकी कीमत कहते हैं ना, किस मूल्य का है, किस कीमत का है, ठीक है। उसका मूल्य कितना है, उसकी कीमत कितनी है। फिर आपके दूसरा शब्द है भिक्षु और भिक्षुक, ठीक है। तो इसमें भी आपको अंतर लिखना है। आपका भिक्षु क्या होता है? संन्यासी, है ना। और आपका भिक्षुक क्या होता है? भिक्षुक बोलते हैं हम किसे बोलते हैं भिक्षुक? भिखारी को, ठीक है। आगे समझ में आपको? तो इस समश्रुति भिन्नार्थक शब्द किन्हें कहते हैं हम? जो शब्द सुनने में एक से लगते हैं लेकिन उनके अर्थ क्या होते हैं? अलग अलग होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? समश्रुति भिन्नार्थक शब्द कहते हैं, ठीक है। आगे समझ में। अब है वाक्यांशों के लिए आपका एक शब्द, वाक्य अथवा वाक्य का वह अंश जिसे एक शब्द अथवा शीर्षक के रूप में व्यक्त किया जाए, वाक्यांशों के लिए एक शब्द कहलाता है, ठीक है। इसे भाषा को हम प्रभावशाली बना सकते हैं, सुंदर बनाने के लिए, है ना। हम लोग कई बार क्या करते हैं, अनेक शब्दों की जगह केवल एक शब्द का हम लोग प्रयोग करते हैं, है ना। हम ऐसे नहीं बोलते कि खेतों में काम करने वाला, तो हम क्या कहते हैं, किसान, ऐसे कहते हैं ना, किसान खेत में काम कर रहा है, तो इनको हम क्या बोलते हैं, वाक्यांशों के लिए एक शब्द बोलते हैं। तो आपका अब हम यहाँ पे लिखते हैं, है ना, जो मीठा बोलता हो, ठीक है। तो उसको क्या बोलेंगे हम, जो मीठा बोलता हो बताओ, मीठा बोलता है उसे बोलते हैं मृदभाषी। क्या बोलते हैं? मृदुभाषी। ठीक है? जो कड़वा बोलता है उसे क्या बोलेंगे हम लोग? कटुभाषी। क्या बोलते हैं? कटुभाषी। ठीक है, आ गया समझ में? फिर आपका जो देखने वाला होता है, किसे क्या बोलते हैं? जो देखने वाला होता है, दर्शक, है ना? क्या बोलते हैं? दर्शक। ऐसे नहीं बोलते, क्या बोलते हैं? दर्शक, है ना? फिर आपका जो बोलने वाला होता है, जो बोल रहा है, जैसे मैं बोल रही हूँ इस वक्त मैं क्या हूँ? वक्ता। ठीक है, आप सुनने वाले हैं तो आप क्या कराएँगे? श्रोता। क्या कहलाएँगे? श्रोता। ठीक है, जहाँ पहुँचना कठिन होता है उसको हम क्या बोलते हैं? दुर्गम। ठीक है, आदर, क्या फिर आपका ये आदर देने योग्य, उसको क्या बोल देंगे, बोलेंगे? आदरणीय, है ना? क्या बोलते हैं? आदरणीय बोलते हैं। ठीक है, फिर आपका जो कम जानता हो, है ना, उसको बोलते हैं अल्पज्ञ। और जो सब कुछ, जो क्या जानता है, जो सब कुछ जानता है उसको क्या बोलेंगे हम लोग? सर्वज्ञ। क्या बोलते हैं उसको? सर्वज्ञ। जो किए उपकार को मानता हो उसको क्या बोलते हैं बताओ? कृतज्ञ। क्या बोलते हैं? कृतज्ञ, है ना। इसका उल्टा भी होता है, जैसे मैंने आपको अभी बताया था विलोम शब्द ने, कृतघ्न, है ना। फिर तो क्या होता है कृतघ्न? जो किए हुए उपकार को नहीं मानता उसे कृतघ्न बोलते हैं, जो किए हुए उपकार को मानता है उसे कृतज्ञ बोलते हैं। ठीक है, फिर आपका है अधिक बोलने वाले को क्या बोलते हैं? वाचाल, है ना। फिर आपका इसमें है कि जिसे क्या बोलते हैं, जिसे नई बात जानने की इच्छा हो, है ना, जिज्ञासु, जिसे बहुत होता है ना बहुत से बच्चों को, है ना, नई नई चीज़ें जानने का, तो उसे क्या बोलेंगे हम लोग? जिज्ञासु। क्या कहते हैं उसको? जिज्ञासु का कहते हैं। ठीक है, दूसरों से जो ईर्ष्या करता हो, है ना, तो उसको क्या बोलेंगे? ठीक है, तो उसे क्या बोलेंगे हम लोग? ईर्ष्यालु। क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं इसको? ईर्ष्यालु बोलते हैं। ठीक है, जिसका कोई शत्रु ना हो, बताओ, अजात शत्रु। अजात शत्रु बोलते हैं। और जो दिखाई ना दे उसको क्या बोलेंगे? जो दिखाई नहीं देता उसे क्या बोलते हैं हम लोग? अदृश्य। क्या बोलते हैं? अदृश्य। आगे समझ में आपको, है ना? तो ये क्या है? वाक्यांशों के लिए एक शब्द है। तो कौन से होते हैं वाक्यांशों के लिए एक शब्द? किन्हें कहते हैं? वाक्य अथवा वाक्य का वह अंश जिसे एक शब्द अथवा शीर्षक के रूप में व्यक्त किया जाता है, वाक्यांशों के लिए एक शब्द कहलाता है। ठीक है, हम भाषा को सुंदर बनाने के लिए इन शब्दों का प्रयोग करते हैं, है ना। तो ये आप इनको अपनी कॉपी में करोगे।
है ना। अब आपका अनेकार्थक शब्द, ठीक है, किन्हें कहते हैं अनेकार्थक शब्द? कुछ शब्दों के अर्थ क्या होते हैं? एक से अधिक हो, अर्थात भिन्न भिन्न होते हैं, है ना, एक से अधिक होते हैं, जिन्हें अनेकार्थक शब्द कहते हैं। कुछ शब्दों के अर्थ क्या होते हैं? एक से अधिक होते हैं, है ना, और अलग अलग होते हैं, तो उन्हें अनेकार्थक शब्द कहते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे जाल लिखा है, है ना, जाल को हम क्या कहते हैं? नेट, नेट भी बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं ना। फिर आपका फंदा, है ना, और क्या बोलते हैं? छल, है ना, जाल बिछाना कहते हैं ना, या माया। इतना चीज़ें इस एक शब्द को इसके क्या अनेक अलग अलग शब्द अर्थ होते हैं इसके अनेकार्थक शब्द में, है ना। तो ये क्या है आपका अनेकार्थक शब्द हैं, ठीक है। फिर आपका पर, पर मने आपको कई बार बोलते हैं ना, तो चिड़िया के पर खराब हो गए तो पंख, पंख भी बोलते हैं, और पर आता है ना हिंदी में कई बार आपका पर, है ना, परंतु, है ना, तो इसमें क्या आता है आपका परंतु, ठीक है। हो गए इसके शब्द अलग अलग। फिर आपका चश्मा, है ना, चश्मा आपको पता है ऐनक होता है आपका, और क्या बोलते हैं इसको ऐनक के अलावा झरना भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं? झरना, ठीक है। फिर आपका सुर, है ना, सुर मीन्स देवता, है ना, और स्वर जो होते हैं, है ना, संगीत के जो स्वर होते हैं उन्हें भी सुर बोलते हैं, स्वर। फिर आपका इसमें काल लिखा है मैंने, काल मने समय, है ना, टेंसेज होते हैं ना, काल समय, ये भी वही है, समय भी बोलते हैं, है ना। फिर काल आ गया था, है ना, उसकी, उसका काल आ रखा था, मीन्स मृत्यु, ठीक है। आगे समझ में। और यह व्याकरण के उसमें मैंने बोला था आपको, टेंसेस बताए थे आपको, है ना, भूत भविष्य वर्तमान काल, काल होते हैं जो, उनको भी हम काल कहते हैं। फिर आपका कुल, है ना, माने सब, मतलब सब कुछ जो है। फिर वंश को भी बोलते हैं, है ना, वो अपने कुल का दीपक था या कुछ ये वंश का दीपक था, जो भी आप लिखना चाहे। तीर, है ना, तीर को क्या बोलते हैं? बाण भी बोलते हैं, है ना, और क्या बोलते हैं? किनारा, ठीक है। फिर आपका बाल, सभी को पता है बाल, है ना, बाल मतलब केश, जो आपके बाल होते हैं उनको केश भी बोलते हैं, है ना। और बालक, छोटे बच्चे को भी बोलते हैं बालक, ठीक है। और अनाज की जो बालियां होती हैं उनको भी क्या कहते हैं? बाल कहते हैं ना, जिसमें दाने होते हैं ना, कहते हैं उसके, उसके गेहूं की बाल खराब हो गए ऐसे बोलते हैं ना, तो वो क्या होते हैं, जो अनाज की जो जिसमें दाने होते हैं ना, उसे भी क्या बोलते हैं? बाल बोलते हैं, है ना। इनका अर्थ मीनिंग अलग अलग है इसका। दंड आपका इसमें है दंड, दंड माने सजा, है ना। फिर आपका डंडा, इन दोनों को दंड भी अलग अलग इसके अर्थ हैं। फिर आपका सोना, है ना, सोना मतलब जो सोने वाला, सोने की जो क्रिया होती है आपका, है ना, है ना, सोने की जो आप सोना, सोने की क्रिया मतलब जब सोते हो रात को उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। और दूसरा क्या होता है? सोना, है ना, स्वर्ण, ठीक है, फिर आपका पत्र, ठीक है, पत्र माने आपका पत्ता भी होता है, चिट्ठी को भी बोलते हैं कि उसका पत्र आया, बोलते हैं ना, चिट्ठी। हम्म, फिर पन्ना, इसको भी हम पन्ना, ठीक है। हल, आपका हल में खेती करने वाला औजार जो होता है है ना, खेत में पाया जाता है ना हल, जो किसान चलाते हैं खेतों में, उसे बोलते हैं खेती करने का औजार, है ना। औजार भी कहते कह सकते हैं, या समस्या को सुलझाने का, हाँ बोलते हैं ना हल, है ना, कि हमने उस, उस, उस समस्या का हल निकाला, तो क्या हो गया, समस्या का को सुलझाना, समस्या को सुलझाना भी लिख सकते हैं, है ना, सुलझाना। फिर आपका ताल, ताल माने तालाब भी होता है आपका, तालाब, है ना, और ताल माने लय भी होता है, है ना, मैंने गलत लिख दिया, आपका ताल माने लय, ठीक है। आपका सर माने सिर को भी सर भी बोलते हैं और सर तालाब को भी बोलते हैं, ठीक है। आगे आपको समझ में। फिर आपका चारा मीन्स उपाय, और चारा किसे भी बोलते हैं कि, है ना, उपाय घास को भी बोलते हैं। हमने गाय गाय को चारा डाल दिया, कहते हैं ना चारा। तो ये आपके क्या है, अनेकार्थक शब्द हैं, है ना। तो आज हमने आपके शब्द भंडार में क्या क्या पढ़े, पर्यायवाची शब्द पढ़े। किन्हें कहते हैं पर्यायवाची शब्द? जो शब्द अर्थ की दृष्टि से समान होते हैं वे पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं, है ना। जैसे मैंने बोला था आपका सूरज का दिनकर, दिवाकर, भानु, भास्कर, इस तरह से, है ना। तो अर्थ की दृष्टि से समान होते हैं तो उन्हें हम क्या कहते हैं, पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। फिर आपका विलोम शब्द पढ़ा हमने, जो शब्द किसी शब्द के ठीक उल्टे अर्थ का बोध कराते हैं उन्हें हम विलोम शब्द कहते हैं, ठीक है। आगे ना अमृत का वीर, स्वतंत्र का परतंत्र, प्राचीन का नवीन, इस तरह से पढ़ा था ना अभी हमने, करा था ना, तो उसको हम क्या कहते हैं, विलोम शब्द। क्या किन्हें कहते हैं विलोम शब्द? जो शब्द किसी शब्द के ठीक उल्टे अर्थ का बोध कराते हैं उन्हें हम विलोम शब्द कहते हैं। समश्रुति भिन्नार्थक शब्द आपके क्या होते हैं? वे शब्द जो सुनने में एक से लगते हैं किंतु उनके अर्थ भिन्न भिन्न होते हैं। हमने अभी पढ़े थे नहीं ये, तो आपका किस में आएगा ये, समश्रुति भिन्नार्थक शब्दों के अंतर्गत आएंगे आपका। फिर वाक्यांशों के लिए एक शब्द अभी हमने पढ़ा था, है ना, वाक्य का वाक्य अथवा वाक्यांश का, वाक्य का वह अंश जिसे एक शब्द अथवा शीर्षक के रूप में व्यक्त किया जाता है, वाक्यांशों के लिए एक शब्द कहलाता है, है ना। तो आपका इसको हम इसमें लेते हैं अनेकार्थक शब्द में आपका कुछ शब्दों के अर्थ एक से अधिक अर्थात भिन्न भिन्न होते हैं, उन्हें अनेकार्थक शब्द कहते हैं। आगे समझ में आपको इन सबको पढ़ना और अपने जो मैंने कार्यपत्रक दिया है उस कार्य को अपनी अभ्यास पुस्तिका में करना। धन्यवाद।